हेलो दोस्तों, मैं आपके एजुकेटर सैयद शुजातुल्लाह। आज हम जियो पॉलिटिक्स में पढ़ने वाले हैं Operation Azm-E-Istekham। ये ऑपरेशन क्या है, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या रहेंगे, कौन सी कंट्री ने लॉन्च किया है और किस वजह से लॉन्च किया है, इन पूरों के बारे में वन बाई वन पढ़ेंगे। उससे पहले आपके स्क्रीन पे एक एमसीक्यू है ऑन द सेम टॉपिक, तो आपका काम है पॉज करिए वीडियो और ये क्वेश्चन करने की कोशिश करिए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं अपना टॉपिक। यहाँ पे इंडिया, ये pakistan और चाइना ने एक प्रोजेक्ट वो कर रहे हैं जिसका नाम है चाइना pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर, ठीक है। और चाइना ऑब्वियसली pakistan तो इन्वेस्टमेंट नहीं करेगा चाइना में, उतनी तो उनके पास इकोनॉमिक स्ट्रेंथ है ही नहीं, तो आप ये समझ सकते हैं चाइना pakistan में इन्वेस्ट करने वाला है, ठीक है। सीपीईसी वो बना रहे हैं China Pakistan economic corridor. Economic corridor का बेसिकली मतलब होता है कि वहाँ पे इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ प्रमोट की जाती है। कॉरिडोर का मतलब है एक वे, एक पाथ, एक रूट आप समझिए, ओके। और ये रूट किस वजह से यूज़ किया जाएगा, ये रूट किया जाएगा इकोनॉमी के लिए यूज़ किया जाएगा। यहाँ पे रॉ मटेरियल आएंगे, फिर फिनिश गुड्स जाएंगे, फिर यहाँ पे लॉजिस्टिक सपोर्ट होगा, फिर उसके बाद में ये कनेक्ट करेंगे एयर एयरप्लेन से, फिर ये कनेक्ट करेंगे एयरपोर्ट से, ओके, फिर ये कनेक्ट करेंगे सी पोर्ट से। सो इस तरीके से क्या होगा, ये पूरी economic corridor, okay, basically value of goods and services को ऐड करते रहेगी और ज़्यादा प्रोड्यूस कर करते रहेगी। So that is only called as economic corridor. और चाइना और pakistan का एक इकोनॉमिक कॉरिडोर का चल रहा है जिसका नाम है सीपीईसी। बट यहाँ पे चाइना ने एक इम्पॉर्टेंट हेसिटेशन बताया है pakistan को, आप हमारे लोगों को, हमारे सिटीजन्स को और हमारे जो भी एसेट्स है, जो हमारे कंपनी से, जो हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर हम बना रहे हैं, उसको आप सेफ नहीं कर सक रहे हैं। और चाइना ने ये भी कहा है कि यहाँ पे टेररिस्ट अटैक्स हो रहे हैं, हमारे सिटीजन्स मर रहे हैं और हमारे जो भी बिजनेस इन्वेस्टर्स है उनको बहुत लॉस हो रहा है उनके इंफ्रास्ट्रक्चर डिस्ट्रॉय करने की वजह से। इसलिए चाइना बहुत हेसिटेंट हो गया है अभी के टाइम पे कि हम करें या नहीं ना करें चाहे pakistan में इन्वेस्टमेंट। सो ये देखने के बाद में pakistan की आंख खुली है और pakistan ये अभी थोड़ा-थोड़ा समझ रहा है कि आगे जाके अगर pakistan को एक स्टेबल इकोनॉमी, एक स्टेबल कंट्री और या स्टेबल अपनी इमेज बनाना है, एक अच्छी इमेज बनाना है, तो पहले उसे उनके कंट्री से टेररिस्ट निकालना होगा और टेररिस्ट स्पॉन्सर करना बंद करना होगा। सो इसी के मुतालिक में pakistan ने एक ऑपरेशन लॉन्च किया है जिसका नाम है Operation Azm-E-Istekham। चलो इसके ऑब्जेक्टिव्स हम देखेंगे। बिफोर that आ, ये देखेंगे चाइना, pakistan और चाइना इकोनॉमिक कॉरिडोर है क्या, इसके बारे में थोड़े बेसिक्स पढ़ेंगे। उसके बाद में ये कॉरिडोर की वजह से इंडिया और अफगानिस्तान के ऊपर क्या इम्पैक्ट होगा और Operation Azm-E-Istekham के ऑब्जेक्टिव्स क्या होंगे, और इंडिया को इससे बहुत बड़ी दिक्कत भी है, इंडिया बहुत परेशान है ये पर्टिकुलर कॉरिडोर से, because India ने ऑलरेडी कहा है कि ये कॉरिडोर इनहेरेंटली इलीगल है, इलेजिटिमेट है, अनएक्सेप्टेबल है। किस इन, किस लिए इंडिया ने ये कहा है उसके बारे में भी हम पढ़ेंगे, ठीक है। ये हमारे टॉपिक ऑफ डिस्कशन रहेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं चाइना pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर। अगर मैं इसे जूम इन करूँ तो आप यहाँ पे देखिए ये शुरू होगा चाइना में शुरू होगा कॉरिडोर, ओके, काशगर, काशगर प्लेस से शुरू होगा। इस तरीके से चाइना से होते हुए pakistan में इंटर करेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अबोटाबाद, यहाँ पे उस्मा, उस्मा, अ, ओसामा बिन लादेन को मारा गया था by the Barack Obama and team. तो ये कनेक्ट करेगा इंपॉर्टेंट सिटी, अ, एबटाबाद। फिर यहाँ पे पेशावर भी है, इस्लामाबाद जो कि वेरी क्लोजली सिचुएटेड है ये कॉरिडोर से। फिर ये लाहौर को टच करेगा, लाहौर को टच करते ये जाएगा यहाँ पे, फिर ग्वादर सी पोर्ट पे जाएगा, फिर यहाँ से वो यूरोप में चले जाएंगे अपना पूरा सामान लेकर। 18 बिलियन डॉलर का ये प्रोजेक्ट है, ओके। और ये रोड और रेलवे, एरोप्लेन, ये पूरों को कनेक्ट करेगा ग्वादर पोर्ट से। अब यहाँ पे देखिए, ये इनका तो प्लान है, ये तो समझ में आ गया, ये pakistan के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है बिकॉज ये ज़्यादातर लेंथ इसकी pakistan में है। चाइना आप देख सकते हैं यहाँ के एक सपोर्टिंग रोल प्ले कर रहा है क्योंकि चाइना की यहाँ पे लेंथ बहुत छोटी है। ये कॉरिडोर में क्या-क्या अपॉर्चुनिटी है देख सकते हैं। pakistan के पीएम नवाज शरीफ का विजन है कि ये पाकि-, ये कॉरिडोर गेम चेंजिंग होगा उनके लिए, क्योंकि pakistan की जो इकोनॉमी है वो फ्लैग कर रही है, वो हिली डुली है, ओके। और इंडिया को वो इस तरीके से डोमिनेट भी कर सकता है, कंटेन भी कर सकता है और अफगानिस्तान को डोमिनेट कर सकता है। अब ये दो वर्ड्स के बारे में भी हम अच्छे से समझेंगे। उससे पहले हम देख लेते हैं ये है क्या कॉरिडोर के थोड़े स्पेसिफिक्स देख लेंगे हम, ठीक है। कराची टू लाहौर मोटरवे से कनेक्ट किया जाएगा। 1240 किलोमीटर की ये, आ, यहाँ पे कनेक्टिंग लाइन बनाएंगे, एक इकोनॉमिक सिटी बनाएंगे ग्वादर में। जैसे लाइक हमारे पास बहुत सारे सिटीज़ होते हैं, ओके, उनके निकनेम्स होते हैं, तो इकोनॉमिक सिटी ग्वादर बनेगी। जैसे कि ड्रीम सिटी हम मुंबई बोलते हैं, क्रेडल ऑफ बैंकिंग हम मैंगलोर बोलते हैं, ओके, आ, ईस्ट ऑफ, आ, स्विट्ज़रलैंड जैसे हम केरला बोलते हैं। तो उसी तरीके से ये एक ग्वादर को बनाएंगे इकोनॉमिक सिटी। ग्वादर एक सी पोर्ट है, याद रखिए। उसके बाद में एक मेट्रो बस, अंडरग्राउंड मेट्रोज भी वो बनाएंगे, वो इकोनॉमिक कॉरिडोर को कनेक्ट करने के लिए। कराची हाईवे को भी वो लिंक करेंगे, ओके, अपग्रेड करेंगे जो कि वहाँ से जाती है। ये पूरे ऑब्जेक्टिव्स है, अ, सीपीईसी में, ठीक है। चलिए अब हुआ क्या है यहाँ पे देखेंगे, ये इंडिया को कंटेन करने का एक तरीका बताया जा रहा है कि इंडिया को दबाने का एक तरीका बताया जा रहा है, क्योंकि ये जो इकोनॉमिक कॉरिडोर है आप देख सकते हैं ये इस तरीके से जाएगा, ओके, इस तरीके से जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो कॉरिडोर है ये pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर और इंडिया के बॉर्डर से होते हुए जा रहा है। सो इंडिया तो फिर बोलेगा ही बोला है भाई देखिए pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर पहले तो ये pakistan का है ही नहीं, और आप यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट कॉरिडोर बना रहे हैं जहाँ पे चाइना का इन्वेस्टमेंट है, pakistan का भी इन्वेस्टमेंट है, और ये इंडिया के बॉर्डर से जा रही है। तो आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा एक्टिविटी होगी इन फ्यूचर में, और इंडिया की सिक्योरिटी को बहुत बड़ा थ्रेट होगा। और इंडिया मानता ही नहीं है कि वो कश्मीर उनका है। सो pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर में एक ऐसी बड़ी कंट्री, चाइना की जैसी कंट्री ऑफिशियली वहाँ पे pakistan के साथ मिलके कॉरिडोर बना रही है, तो इंडिया को कंटेन करने के लिए, इंडिया को प्रेशराइज करने के लिए, ठीक है। तो ये हो गया, इंडिया खुश वैसे भी नहीं है ये पर्टिकुलर एस्पेक्ट की वजह से, ठीक है।
तो चाइना के जो इन्वेस्ट इन्वेस्टर्स है वो और चाइना भी जो गवर्नमेंट है वो हेसिटेंट है कि हम तुम्हारे पास नहीं करेंगे because आपके पास हमारे जो भी एसेट्स है उसको सिक्योरिटी थ्रेट हो रहा है, ओके, वहाँ पे आ, वो हमारे लोगों को मार रहे हैं और हमारे एसेट डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। इस वजह से ही pakistan की गवर्नमेंट ये टेररिज्म को काउंटर करने के लिए एक ऑपरेशन लॉन्च की है जिसका नाम है operationazm-e-Istekham। तो ये ऑपरेशन में जहाँ भी टेररिस्ट एक्टिविटीज़, जहाँ भी चाइना के एसेट्स और उनके लोगों को थ्रेट होगा, ये ऑपरेशन में pakistan आर्मी वो, वो थ्रेट को दूर करेगी, वो थ्रेट को ख़त्म करेगी वहाँ पे, ठीक है। और ये जो ऑपरेशन है वो बेसिकली इसका मेन फोकस रहेगा खैबर पख्तूनख्वा एंड बलूचिस्तान रीजन। तो आप देख सकते हैं ये रीजन, अ, ये रीजन जहाँ पे मो-, बहुत ज़्यादा, बिकॉज ये रीजन अफगानिस्तान से भी ज़्यादा लग के है और यहाँ पे ज़्यादा टेररिस्ट एक्टिविटीज़ होती है, तो ये रीजन में ज़्यादा फोकस रहेगा ये पर्टिकुलर ऑपरेशन का, ठीक है। और इंडियाज़ रिस्पॉन्स अगर हम यहाँ देखें तो हम तो वैसे भी खुश नहीं है बिकॉज चाइना एक ऑफिशियल एक वीटो, एक नाटो कंट्री, सॉरी एक वीटो कंट्री यूएन की, उन्होंने इसको बढ़ावा दे रखा है, ठीक है। सो इंडिया फर्मली बोलता है कि वो कंसिस्टेंटली हमेशा से ही अपोज करते हुए आ रहा है कि ये सीपीईसी नहीं आगे जानी चाहिए, बट चाइना pakistan उसे लेके आगे भी जा रहे हैं और पूरा उनका, अ, जो भी है अग्रीमेंट वहाँ पे फाइनलाइज भी हो गया है, वो शुरू भी हो गई है, ओके। बिकॉज इंडिया को क्यों प्रॉब्लम है, इंडिया मानता है कि ये जो pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर है वो इंडिया की टेरिटरी है, okay, and Indian, which are Indian territory that has been illegally occupied by pakistan at the time of independence. So India ने कहा है कि pakistan और चाइना की एक्टिविटीज़ को इंडिया ने वेहेमेंटली बहुत खटास से बहुत शार्पली क्रिटिसाइज करते कहा है कि ये इनहेरेंटली इलीगल है, इलेजिटिमेट है, अन और अनएक्सेप्टेबल है कि चाइना और pakistan यहाँ पे कुछ कॉरिडोर्स बनाएं। स्पेशली इंडिया का सिग्नल है चाइना के लिए कि चाइना तो एटलीस्ट समझ सकता है कि pakistan is not a country जो हम ट्रस्ट कर सकते हैं, कि ऊपर से pakistan के वजह से जो रीजन में इंस्टेबिलिटी होती है वो pakistan वजह की होती है, pakistan से हमें जो टेररिस्ट स्पॉन्सर किए जाते हैं वो उनके लोग भी मर रहे हैं, फिर भी पा-, चाइना तो आप समझ सकते हैं चाइना भी हमारा हॉस्टाइल नेशन है, चाइना कभी नहीं चाहता कि हम ग्रो करें, तो चाइना फंड करेगा ही करेगा, चाइना पावर करेगा ही करेगा pakistan को, तो इंडिया को एक इमर्जिंग पावर बन, अ, बनने से रोकने के लिए। So this is all about it. Thank you for watching. Do share with all of your, uh, uh, friends who are preparing for the examination. Take care. Bye bye.